StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
ये कह कह के हम दिल को बहला रहे हैं, ये कह कह के हम दिल को बहला रहे हैं कि वो अब चल चुके हैं और वो अब आ रहे हैं। Ladies and gentleman, boys and girls, मैं हूं आपका दोस्त, host, educator, mentor Sanghi sir और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं StudyIQ IAS पर। तो जैसा आपने देखा, समझा, सोचा कि हम जो है हम ये देखते हैं कि कल पार्लियामेंट में हुआ क्या, what exactly happened in the parliament, और क्या-क्या चीजें ऐसी हैं जो क्लेम करी गई जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। काफी शेरो शायरी हुई, प्रधानमंत्री काफी दिनों बाद जो है पार्लियामेंट में इतना लंबा बोले, अलग-अलग मुद्दों पे बोले, अलग-अलग चीजों पे बोले, आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि की बात करी जो कि हमारे एग्जामिनेशन के लिए रेलेवेंट है। So what are the key takeaways from the Prime Minister's address to the Parliament after the presidential debate? जो प्रधानमंत्री का एड्रेस रहा है या प्रधानमंत्री ने जो एड्रेस किया है संसद को, वो चीज हम पढ़ेंगे, वो देखेंगे आज के डेट में। तो काफी जुगलबंदी हुई, काफी चीजें हुई। So the Prime Minister himself, what did he do? Debate on the motion of thanks on the President's address and lauded India's achievements in Lok Sabha. तो भारत के क्या-क्या अचीवमेंट्स रहे हैं लोकसभा में, इसको लॉड किया गया, इसको सराहा गया। तो ये चीज बोली गई, ये चीज समझाई गई by achievements that have been done by the government and by the people of India. तो लोगों के लिए या लोगों को मद्देनजर रखते हुए ये चीजें देखी गई है। तो इस स्पीच में दो चीजें हुई। पहली चीज ये है कि एड्रेस किया गया पार्लियामेंट को, और दूसरी जो चीज हुई वो ये हुई कि ये समझा गया कि जो आपने जवाब किस क्या दिया, राहुल गांधी ने जो एलिगेशंस लगाए थे उन एलिगेशंस के क्या जवाब दिए गए। So the Prime Minister himself said from 2004 to 2014, 2004 से 2014 तक का जो कार्यकाल था प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का, was the decade of scams and violence. Scam हुए थे कई सारे, आपको शायद याद हो, याद हो 2G, 3G, CWG, and the UPS trademark was to turn every opportunity into crisis. ऐसा इनका मानना है इन 10 सालों में। लेकिन जो उसके आगे के 10 साल रहे हैं वहां पे चीजें काफी अच्छे से चली हैं और इस चीज का प्रूफ भी दिया गया है, a proof has been given. So ये कहा गया कांग्रेस को, क्योंकि कांग्रेस हैज बीन डेसिमेटेड, कि तुम्हारे पांव के नीचे, नीचे कोई जमीन नहीं।
तुम्हारे पांव के नीचे कोई जमीन नहीं, कमाल की बात यह है कि तुम्हें फिर भी यकीन नहीं, कि आपको फिर भी यकीन नहीं हो रहा है कि आपके पांव के नीचे से जमीन खिसक चुकी है और आप उसको जो है वो करने को तैयार नहीं है। You are not willing to accept it. तो ये सारी चीजें बताई गई, कई सारी चीजों को देखते हुए जो मैं आपको बताऊंगा। और हार्वर्ड का रेफरेंस भी आया। आई थिंक हार्वर्ड का रेफरेंस जो है वो एक फैशन स्टेटमेंट बन गया है, फैशन सिंबल बन गया है कि हार्वर्ड बिजनेस स्कूल की केस स्टडीज होती हैं, हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू आता है, एचबीआर कहते हैं पॉपुलरली। तो राहुल गांधी जी ने बोला कि बीजेपी के कार्यकाल को या बीजेपी और अडानी ग्रुप की क्लोजनेस को हार्वर्ड को स्टडी करना चाहिए। तो उस पर रिप्लाई ये आया कि हार्वर्ड ने स्टडी करी हुई है about Congress, the rise and fall of Congress party of India. तो ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी इसे कहा जाता है। This has been done. So vote bank politics जो है, जो कि कम्युनिटी को हार्म करती है, वो खत्म करनी है, लेकिन उसे ऑपोजिशन पार्टी जो है वो जिंदा रख रही है, ऐसा इनका मानना था, ये चीज कही गई। तो वोट बैंक पॉलिटिक्स से किसी भी, कोई भी देश हो, वोट बैंक पॉलिटिक्स हो, कास्ट पॉलिटिक्स हो, उससे नुकसान होता ही होता है, because that is a way to divide the factions. Delayed India's development and the middle class was ignored. Middle class को इग्नोर कर दिया गया है। और इस वजह से जब मिडिल क्लास पे फोकस आया तो ऐसे भारत सरकार द्वारा किए गए इनिशिएटिव्स को लेके या जो मुहिम चलाई है उसको लेकर क्या-क्या मील पत्थर ऐसे हैं जो कि अचीव हुए। What were the milestones that have been achieved by the Indian government? The focus was on the achievements in the last 8 to 9 years. 2014 से लेके 2023 तक कौन से मील पत्थर हैं, इन सारी तमाम बातों पे बात करी गई जो कि आपके लिए एग्जामिनेशन सेंट्रिक व्यू से रेलेवेंट है। बात करी गई है मैन्युफैक्चरिंग की, बात करी गई है स्मार्टफोन्स की, बात करी गई है स्टार्टअप्स की, टेक्नोलॉजी की। तो मैन्युफैक्चरिंग हब जो है भारत धीरे धीरे बनता जा रहा है। मेक इन इंडिया का इनिशिएटिव कुछ हद तक कहीं ना कहीं कामयाब हो रहा है, वो देखने को मिल रहा है, वो with the kind of investment that is coming in. So Bharat आज मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में उभर रहा है। दुनिया भारत की इस समृद्धि पर अपनी समृद्धि देख रही है। निराशा में डूबे हुए कुछ लोग इस देश की प्रगति का स्वीकार ही नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा मोदी जी का कहना था। उसके बाद इसका प्रूफ जो है वो है मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में। सबसे बड़ा फॉक्सकॉन का प्लांट हो या सैमसंग की का सैमसंग की असेंबली यूनिट हो जो यहीं पास में नोएडा में लगी हुई है, तो we have become the net exporters of manufactured mobile phones. मतलब भारत जो है एक नेट इंपोर्टर हुआ करता था कुछ साल पहले तक, आज की डेट में भारत में बने हुए फोन्स जो है वो एक्सपोर्ट किए जा रहे हैं। मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में भारत जो है उभर कर आ रहा है दुनिया के सामने, ये चीज देखी गई। इसके सिवा स्टार्टअप कम्युनिटी, आज स्टार्टअप एक फैशन सिंबल है, एक फैड है, एक, एक ऐसी चीज है जो कि सब करना चाहते हैं या सब एटलीस्ट अपने, अपने सामने टाइटल लगाना चाहते हैं कि I am the founder of a startup, CEO, CTO, CEO, ये सब फैंसी डेजिग्नेशंस आ गई हैं जो कि अच्छी बात है। भाई अगर आप उसे कैपिटलाइज कर सको या आप उससे अपने अपना फायदा देख सको, फायदा उठा सको, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। क्योंकि यदि आप अपना फायदा देख रहे हैं, उसके लिए आप स्टार्टअप चला रहे हैं, तो वो देश का फायदा करेगा इनडायरेक्टली। तो स्टार्टअप कम्युनिटी, स्टार्टअप कम्युनिटी को लेकर भारत सरकार ने सन 2016 में एक स्पेसिफिक इनिशिएटिव शुरू करा था, startup India and stand up India. ये स्कीम्स थी जिसके तहत स्टार्टअप्स को प्रमोट किया गया था। इस बजट में भी स्टार्टअप कम्युनिटी को काफी सपोर्ट दिया गया है, ये स्टेट करते हुए कि भारत में तिरासी हजार, एट्टी थ्री थाउजेंड स्टार्टअप्स हैं, जिसमें से 100 से ऊपर यूनिकॉर्न्स हैं। तो स्टार्टअप कम्युनिटी को सपोर्ट करना ताकि वो उभर कर सामने आए और लोग स्टार्टअप्स करना चाहें। और इसके ऊपर एक चीज और जो बोली गई है वो ये है, जो एमएसएमई सेक्टर है, जो जो मध्यम वर्ग का सेक्टर है, स्मॉल सेक्टर है, जो रूरल एरियाज में एग्जिस्ट करता है, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है, वो अपने आप में स्टार्टअप्स बन के ऊपर आए, वो भी million dollar billion dollar company बनाए। सरकार का उस पर भी फोकस है, उस चीज को भी सपोर्ट दी जा रही है। तो स्टार्टअप कम्युनिटी में 9 वर्ष में भारत में 90,000 स्टार्टअप्स आए हैं, जिसमें से 100 से ऊपर यूनिकॉर्न्स हैं। तो भारत एक ऐसा देश है जो कि आप सिलिकॉन वैली के बराबर या शायद उससे ऊपर ही स्टार्टअप्स प्रोड्यूस करता है। तो स्टार्टअप क्या है? स्टार्टअप एक आइडिया ही तो है, इट्स एन आइडिया. अगर आप आइडिया को कैपिटलाइज कर पा रहे हो अपने फायदे के लिए, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। और उसके बाद आज की डेट में कोई भी चीज टेक्नोलॉजी से परे नहीं है। टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट, चाहे वो डिफेंस रिसर्च में हो, चाहे वो साइंटिफिक रिसर्च में हो, चाहे वो एरोस्पेस रिसर्च में हो, किसी भी चीज में हो, इन सब चीजों में भारत अव्वल नंबर पे खड़ा हुआ है। टेक्नोलॉजिकली इनरिच चीजें भारत से निकल कर आ रही हैं। आज की डेट में भारत जो है दूसरी कंट्री की सैटेलाइट्स को लॉन्च करता है। भारत जो है दूसरी कंट्रीज में टेक्नोलॉजी एक्सपोर्ट करता है। Technology as a service is also provided to different countries, for example European Union and the American countries, Canadian, Canadian people. तो टेक्नोलॉजिकली हम इतने इनरिच्ड हैं। यह भारत है, यहां फैशन, <clears throat> यहां फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में लाखों करोड़ों रुपए देशवासियों के खातों में जमा कर रहा था। तो DBT, direct benefit transfer, UPI, UPI जो है कामयाब फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी का मॉडल है जिसको और देशों ने भारत से लिया है। तो भारत के साथ पार्टनर किया गया है इस चीज को लेके, विच इज वेरी गुड. एक समय देश छोटी-छोटी तकनीक के लिए तरसता था, आज दूसरे देश भारत की तकनीकों को ले रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी को लेकर एक अचीवमेंट है।
उसके बाद है ग्लोबली जो है भारत को प्रेस किया जा रहा है, सराहा जा रहा है। ग्लोबली ये देखा जा रहा है कि भारत किस पोजीशन पे खड़ा है। Global praise. Today, several countries across the globe praise India's help to cover 150 countries during the pandemic from various world forums. और इस बात पूरी सच्चाई है, सारी दुनिया ने मुंह मोड़ लिया था। किसने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन सप्लाई करी थी? भारत ने करी थी। तुमने तो वहां बैठ के अमेरिका में धमकी दे दी कि अगर भारत ने सप्लाई नहीं करी तो it would have ramifications. If it has ramifications then what does India do? Bharat थोड़ी लाजमी है कि तुम्हें एंटी मलेरियल ड्रग दे इसमें कोविड में, लेकिन फिर भी भारत ने दिया। वो तो जो दिया सो दिया। उसके बाद भारत, भारत सरकार और भारत की कंपनीज ने वैक्सीन्स मैन्युफैक्चर करके डेढ़ सौ से ऊपर देशों को भेजा है। वैक्सीन एक्सपोर्ट्स, तो क्या है ये भाई? किसने और कौन से और देश ने भेज दिया, वैक्सीन एक्सपोर्ट कर दिया? आप बताइए जरा, क्या कोई यूएस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने एक्सपोर्ट करी है वैक्सीन इतनी भारी तादाद में? और अगर करी भी है तो किसको करी है? भारत ने गरीब कंट्रीज को करी है, एलडीसीज को करी है, जिनको वाकई में जरूरत थी। तो कहां गए बाकी सारे? कहां गई so called developed countries, largest GDP of the world और largest national income of the world कहां है? किसी ने करी वैक्सीन सप्लाई? किसी ने नहीं करी। Nobody supplied. India supplied vaccines. Operations जो है उसे लीड करे गए हैं, वैक्सीन सप्लाई करी गई है। मिडिल ईस्ट में डॉक्टर्स की टीम भेजी गई है, वहां डॉक्टर तो है नहीं, तेल है, पैसा है। वो अपना पैसा जो सोने का बाथरूम बनवा लेंगे लेकिन मेडिकल में इन्वेस्ट नहीं करेंगे। Indian team of doctors had gone over there to the Middle East to treat them. So this is what happened. India has become the fifth largest economy. Absolutely true. Last eight nine years में डेवलप होते होते भारत जो है नौवें दसवें नंबर से पांचवें नंबर पे पहुंच चुकी है, यूके को सरपास कर चुकी है। तो बीबीसी जो कि ब्रिटिश का टेली ब्रॉडकास्ट चैनल है, न्यूज ब्रॉडकास्ट चैनल है, इस कारण भी एक रीजन हो सकता है कि उन्होंने इतनी बड़ी डॉक्यूमेंट्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ करी। देखिए, पॉइंट ये नहीं है कि आप किस पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करते हो नहीं करते हो, आपको शोभा नहीं देता ये चीजें। खैर मतलब वो उनका प्रोरोगेटिव है, वो देखे। लेकिन अब आज की डेट में अगर बात करी जाए, भारत पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था at a value point of 3.35 trillion US dollars. और ये जो आंकड़ा है ये क्रॉस हो चुका है ऑलरेडी, ये छह महीने पहले का आंकड़ा है, ये क्रॉस हो चुका है 3.4 टू 3.5 ट्रिलियन डॉलर्स। असल फिगर्स ये फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद हमारे समक्ष रखी जाएंगी। Several countries are suffering from instability due to war. Several others are facing inflation, महंगाई है, अनएम्प्लॉयमेंट है, लैक ऑफ फूड सिक्योरिटी है, इंक्लूडिंग our neighbours. तो and amid difficult times India became the fifth largest economy. Bharat ने ग्रोथ दिखाई है। भारत इन्फ्लेशन से इस वक्त सबसे कम अफेक्टेड रीजन है। It is the least affected region. This is what has happened. Vaccination के बारे में मैंने आपको बताया।
The sheer magnitude of the vaccination program during the pandemic is an example of a stable and a decisive government. ये चीज हुई है और सबसे बड़ी बात है मेड इन इंडिया वैक्सीन है। आप में से कितनों ने स्पुतनिक लगवाई है, आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। So this was done. Digital India, digitization जो कोविड के बाद बहुत ज्यादा देखने को मिली, बहुत अच्छी बात है क्योंकि digitization is also dependent upon infrastructure and technology. भाई डिजिटाइज कैसे करोगे आप? एक स्मार्टफोन का भी यूज किस तरीके से करेंगे? स्मार्टफोन का यूज तब करेंगे जब आपके, आपके गांव में या आपके शहर में या आपके एरिया में एक टावर लगा हो, वहां पे स्पेक्ट्रम आया हो, वहां पे, अ, ब्रॉडबैंड कनेक्शन हो या वहां पे वाईफाई कनेक्शन हो, तभी हो सकता है। तो बेयर मिनिमम इतना तो चाहिए, तो इतना मतलब है। तो जितनी ग्राम पंचायतों को जोड़ना था नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क के तहत, वो चीज भारत सरकार काफी हद तक कामयाब हुई है प्रोवाइड करने में। तो when was in Bali during G twenty summit, digital India was appreciated by everyone, और भा-, और हर एक देश जो है भारत की इस वृद्धि से सरप्राइज था और सराह रहा था। Rapid progress in the north east, north east में इनरोड्स बनाए गए हैं। नॉर्थ ईस्ट जो मैप से बिल्कुल अलग था, नॉर्थ ईस्ट को अपना रीजन कंसिडर नहीं करा जाता था, लोगों को इग्नोर किया जाता था। आज उसी नॉर्थ ईस्ट में टूरिज्म बढ़ रहा है, चाहे वो सिक्किम हो, चाहे वो सेवन सिस्टर्स हो, वहां पे टूरिज्म बढ़ रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, because it is our part, वो भी हमारा है। हम जो है वो हमारे भाई बहन है, हमारे लोग हैं, तो इन सारे लोगों को अगर इकट्ठे लेकर चलना है तो उसको अपना पार्ट मानना पड़ेगा। उस चीज में यहाँ पे definitely we should give it to them that they have been able to make it successful. So ये चीज बोली गई थी प्रधानमंत्री द्वारा। Someone spoke of the North East, compare the North East from your time to what it has become today. In the last 9 years region has seen rapid progress. आप फ्लाइट लेके नॉर्थ ईस्ट में कहीं भी जा सकते हैं। 7500 लोग are engaged in militancy in the region have surrendered, ये सरेंडर हो चुके हैं, बहुत अच्छी बात है। मिडिल क्लास इंडियंस, इस बजट ने कुछ ना कुछ मिडिल क्लास इंडियंस के लिए करा है, चाहे सैलरीड इंडिविजुअल्स के लिए डिडक्शन करना हो, स्टैंडर्ड डिडक्शन, चाहे इनकम टैक्स का स्लैब बढ़ाना हो, 2.5 लाख रुपए से 3 लाख रुपए से स्लैब शुरू हो रहा है और इनकम टैक्स रिबेट की लिमिट बढ़ा के 7 लाख रुपए कर दी गई है। देखिए महंगाई तो है, इसमें कोई डाउट नहीं है, मैं ये बात मानता हूं पूरी तरीके से। इन्फ्लेशन हमारे देश में भी है जो सबसे ज्यादा मिडिल क्लास को हर्ट करता है। 2014 से पहले एक GB data costed 250 rupees, now it cost 10 rupees. Average Indian uses 20 GB data in a month. ये अपने आप में ये सब हर चीज का एग्जाम्पल है, टेक्नोलॉजी का भी, इंफ्रास्ट्रक्चर का भी, डिजिटाइजेशन का भी, अवेयरनेस का भी, और उसी के साथ साथ अफोर्डेबिलिटी का भी। He is now saving 5000 rupees a month. हर एक middle class India Indian dreams of a home. Every middle class Indian wants their children to study medical engineering. तो ये चीजें जो है ये पॉसिबल हुई हैं, इसके आंकड़े नहीं है सपोर्ट करने के लिए, लेकिन ये चीज कही जा रही है क्योंकि कई सारे मेडिकल कॉलेजेस और पैरामेडिक कॉलेजेस, नर्सिंग कॉलेजेस जिन्हें कहा जाता है, वो खोले गए हैं। तो ये सारी चीजें हुई हैं, all these things have happened, और ये जो है ये key takeaways है। So if you have to write a full-fledged answer or an essay, you can use this knowledge to write as to what India has achieved and where India should go from here. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा कि क्या आप ऐसे और वीडियोस देखना चाहते हैं या नहीं। Thank you so much everyone. Bye, take care and all the best.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।